नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में देखें 16 से 31 मई 2024 से Current Affair क्वेश्चन। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, हिंदी पत्रकारिता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है 30 मई को। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, हिंदी पत्रकारिता हिंदी पत्रकारिता दिवस प्रतिवर्ष 30 मई को मनाया जाता है। उदंत मार्तंड भारत में प्रकाशित होना पहला हिंदी समाचार पत्र था। उदंत मार्तंड का प्रकाशन 30 मई 1826 को कोलकाता में हुआ था। इस दिवस के मनाए जाने का उद्देश्य हिंदी पत्रकारिता में योगदान देने वाले पत्रकारों का सम्मान करना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है 31 मई को। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, 2024 की इसकी थीम क्या थी? तो इसकी थीम थी बच्चों को तंबाकू उद्योगों के हस्तक्षेप से बचाना, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं protecting children from tobacco industry interference. अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने हाल ही रुद्रम सेकंड मिसाइल का सफल परीक्षण किया, यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि हवा से सतह में मार करने वाली। क्वेश्चन से रखने वाला पॉइंट है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ ने हाल ही में भारतीय वायुसेना के सुखोई 30 एम के वन प्लेटफॉर्म से हवा से सतह पर मार करने रुद्रम सेकंड मिसाइल का उड़ीसा के तट पर सफल परीक्षण किया। रुद्रम सेकंड एक स्वदेशी रूप से विकसित ठोस ईंधन आधारित वायु प्रक्षेपित मिसाइल प्रणाली है। अगला क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास रेड फ्लैग 24 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है या फिर किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है जापान में। क्वेश्चन से रखने वाला पॉइंट है, साल 1975 से रेड फ्लैग अभ्यास का आयोजन किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, अंटार्कटिक संधि सलाहकार बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है कोच्चि में। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, इसका आयोजन 20 से 30 मई 2024 तक किया गया है। अगला क्वेश्चन है, मास कम्युनिकेशन इंटर्नशिप प्रोग्राम हाल ही में किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि जल शक्ति मंत्रालय ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आए चक्रवात रेलम को किस देश द्वारा नामित किया गया है या किस देश द्वारा नाम दिया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है ओमान द्वारा। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, बंगाल की खाड़ी में उठा चक्रवात रेलम बंगाल की खाड़ी में पहला प्री मानसून उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। रेलम नाम जिसका अरबी में अर्थ होता है रेत। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के नामकरण की मानक परंपरा के अनुसार यह नाम ओमान द्वारा चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने गुटखा और पान मसाला पर एक साल का प्रतिबंध लगा दिया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है तेलंगाना ने। क्वेश्चन से रखने वाला पॉइंट है, तेलंगाना सरकार ने राज्य भर में तंबाकू और निकोटीन युक्त गुटखा और पान मसाला के निर्माण, भंडारण, वितरण और बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है। यह प्रतिबंध 24 मई 2024 से शुरू होकर एक वर्ष की अवधि तक जारी रहेगा। वर्ल्ड हंगर डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है?
तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि 28 मई को। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, वर्ल्ड हंगर डे या विश्व भूख दिवस प्रतिवर्ष 28 मई को मनाया जाता है। विश्व भूख दिवस द हंगर प्रोजेक्ट की एक पहल है, जिसे पहली बार साल 2011 में शुरू किया गया था। वर्ल्ड हंगर डे की साल 2024 की थीम थी संपन्न माताएं संपन्न विश्व, जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे थ्रिवलिंग मदर्स थ्रिवलिंग वर्ल्ड्स। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में परमाणु सुरक्षा और अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आइकॉन्स 2024 का आयोजन किया गया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है वियना में। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन हैं जिनका कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए, जो कि डॉक्टर समीर वी कामत। क्वेश्चन से रखने वाला पॉइंट है, केंद्र सरकार ने रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं डीआरडीओ, के अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत का कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया है। सरकारी आदेश के अनुसार डॉक्टर कामत 31 मई 2025 तक डीआरडीओ के प्रमुख के रूप में अपने वर्तमान पद पर बने रहेंगे। कामत को अगस्त 2022 में डीआरडीओ में सर्वोच्च पद पर नियुक्त किया गया था और 31 मई 2024 को सेवानिवृत्त होने वाले थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस के लिए किसके साथ समझौता किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि आईओसीएल के साथ। अगला क्वेश्चन है, एएफसी महिला एशिया कप 2026 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि ऑस्ट्रेलिया। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, एशियाई फुटबॉल परिसंघ या एएफसी ने हाल ही में महिला एशियाई कप के 2026 और 2029 के मेजबानों की घोषणा कर दी है। साल 2026 में यह टूर्नामेंट ऑस्ट्रेलिया में और साल 2029 में उज्बेकिस्तान की मेजबानी में आयोजित किया जाएगा। एएफसी कार्यकारी समिति ने बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित बैठक में इसकी घोषणा की। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला कौन है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है ज्योति रात्रे। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, हाल ही में पर्वतारोही ज्योति रात्रे माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला बन गई हैं, जिनकी उम्र है 55 वर्ष और ये रहने वाली है मध्य प्रदेश की। इससे पहले 19 मई 2018 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की सबसे उम्रदराज महिला तिरपन वर्षीय संगीता बहल थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय मूल के प्रोफेसर को खगोल विज्ञान में प्रतिष्ठित शाह पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि श्रीनिवास आर कुलकर्णी। क्वेश्चन से रखने वाला पॉइंट है, खगोल विज्ञान के क्षेत्र में उनकी अभूतपूर्व योगदान के लिए भारतीय मूल के प्रोफेसर श्रीनिवास आर कुलकर्णी को 2024 के लिए खगोल विज्ञान में प्रतिष्ठित शाह पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वर्तमान में वो California Institute of Technology Caltech में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हैं। शाह पुरस्कार खगोल क्षेत्र में दिया जाने वाला एक महत्वपूर्ण अवार्ड है। अगला क्वेश्चन है, जनरल टू लैम को हाल ही में किस देश का नया राष्ट्रपति चुना गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है वियतनाम। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति ने किस देश के राजदूत को प्रथम श्रेणी स्वतंत्रता पदक प्रदान किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है पराग्वे। अगला क्वेश्चन है, ट्रेवल एवं टूरिज्म डेवलपमेंट इंडेक्स 2024 हाल ही में किस संस्था द्वारा जारी किया गया?
तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम द्वारा। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमी फोरम या डब्ल्यू द्वारा जारी travel and tourism development index 2024 में भारत उनतालीसवें स्थान पर रहा। वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम की इस वार्षिक रिपोर्ट में यूएसए शीर्ष पर रहा। Bharat lower middle income category में दक्षिण एशिया में टॉप पर रहा। साल 2021 में जारी इस रैंकिंग भारत चौवनवें स्थान पर था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किन यूरोपीय देश ने फिलिस्तीन को देश का दर्जा दिया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन। अगला क्वेश्चन है, विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत की दीप्ति जीवन जी ने कौन सा पदक जीता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है स्वर्ण पदक। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, भारत की दीप्ति जीवन जी ने विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में महिलाओं की 400 मीटर टी ट्वेंटी वर्ग दौड़ में 55.07 सेकंड में विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। दीप्ति ने पेरिस में चैंपियनशिप के पिछले संस्करण में अमेरिकी ब्रीना क्लार्क के पिछले विश्व रिकॉर्ड जो कि था 55.12 सेकंड को तोड़ दिया है। तुर्की की आयसन ओंडर 55.19 सेकंड के साथ दूसरे स्थान पर रही। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है 22 मई को। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, साल 2000 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। पहली बार यह दिवस 22 मई 2001 को मनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्था ने उत्तर भारत में वायु प्रदूषण और स्वास्थ्य प्रभावों पर एक अनुसंधान रिपोर्ट पेश की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि आईआईटी जयपुर ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी के किसी ड्रोन को डीजीसीए से सर्टिफिकेशन हासिल हुआ है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि A I T C M C ventures limited. Question से याद रखने वाला पॉइंट है A I T M C ventures limited या एवीपीएल इंटरनेशनल को कृषि ड्रोन विराज के लिए डीजीसीए का सर्टिफिकेशन हासिल हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कान फ़िल्म महोत्सव 2024 में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन किया गया, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है फ्रांस में। क्वेश्चन से याद रखने वाला पॉइंट है, प्रतिष्ठित कान फ़िल्म महोत्सव में प्रत्येक वर्ष भारतीय पवेलियन का आयोजन सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा किया जाता है। इसका उद्घाटन सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय सचिव संजय जाजू और फ्रांस में भारत के राजदूत जावेद अशरफ ने किया। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार के पशुपालन और डेयरी विभाग ने वैक्सीन कोल्ड चेन प्रबंधन के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि यूएनडीपी के साथ। अगला क्वेश्चन है, किस महिला टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन का खिताब अपने नाम किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है ईगा स्विटेक ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्यभार संभाला है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि संजीव पुरी ने। अगला क्वेश्चन है, इब्राहिम रईस किस देश के राष्ट्रपति थे जिनकी हाल ही में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मौत हो गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है ईरान। अगला क्वेश्चन है, हर साल विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है 20 मई को।
अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आतंकवाद विरोध दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि 21 मई को। अगला क्वेश्चन है, फेडरेशन कप 2024 में नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि भुवनेश्वर में। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस मशहूर फुटबॉलर ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास की घोषणा की? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए, जो कि सुनील छेत्री ने। दोस्तों आज का अगला और आखिरी क्वेश्चन है, फोन पे ने हाल ही में किस देश में यूपीआई सेवाओं की शुरुआत की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि श्रीलंका में। दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।